हेलो स्टूडेंट, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का pvrstudy में। जैसा कि आप जानते हैं, आप क्लास सेवन्थ की NCERT Maths पढ़ रहे हैं, जिसमें चल रहा है fraction एंड डेसिमल, यानी कि भिन्न और दशमलव। तो उसमें आज हम पढ़ेंगे दूसरा पार्ट। आप ध्यान से देखना इस क्लास को और एंड तक देखना। एक्सरसाइज 2.2 होगा। इसके पहले एक्सरसाइज 2.1 हम पढ़ चुके हैं और इसमें जो भी एग्जाम्पल आप देख रहे हो, जो भी चीज़ें हैं, ये सब हम पिछली सभी क्लास में सब सीख चुके हैं। तो चलिए 2.2 हम आपको दिखाते हैं। अगर आपने इसको नहीं देखा 2.1 तो आप कमेंट करके बताइएगा। अगर यूट्यूब पे देख रहे हो तो आपको मिलेगा, और अगर आपने ऐप में कोर्स लिया है प्रीमियम वाला तब तो आपको सब मिला होगा। तो इस क्लास में हम बात करेंगे भिन्नों का गुणा, यानी कि मल्टीपल ऑफ fraction. ठीक है, क्लास एंड तक देखना, भागना नहीं। देखिए, हम जानते हैं कि एक आयत का क्षेत्रफल ज्ञात करने के लिए लंबाई गुणे चौड़ाई किया जाता है। आप इसे बहुत अच्छे से जानते हो। अगर किसी आयत की लंबाई 7 सेंटीमीटर है, चौड़ाई 4 सेंटीमीटर है, तो उसका क्षेत्रफल 28 सेंटीमीटर स्क्वायर होगा। इसे भी आप जानते हो। तो साथियों, फिर इसमें करना क्या है, हमें कुछ फिगर के आधार पर इसे डिसाइड करना है। एक भिन्न का पूर्ण संख्या से गुणा करना, भिन्न का पूर्ण संख्या से गुणा करना। पूर्ण संख्या जैसे 3 है, भिन्न है 1/2, इसका गुणा इसमें करेंगे तो क्या आएगा। हम इसी को आज इसमें अध्ययन करने वाले हैं और इसमें रीजनिंग का एकदम बिल्कुल basic कॉन्सेप्ट होगा, इसलिए आप इस क्लास को मिस नहीं करना, बिल्कुल एंड तक देखना। देखो यहाँ पर आप ध्यान दो, जैसे यहाँ पे आप देखो 2.2 में आपको 3 फिगर दिख रहे हैं। पहले फिगर में अगर देखो छायांकित भाग तो कुछ भी नहीं है, दूसरे में देखो तो 2 है, और बराबर देखो इसका 2 छायांकित भाग हो गया। ये इसका क्या हो गया, एक प्रकार से योगफल हो गया। ठीक है, मतलब क्या है, मतलब ये है कि ये एक पूर्ण संख्या है और ये क्या है, एक ये टू अपान फोर है और ये 1 है। ठीक है, तो 1 का टू अपान फोर में मल्टीपल करोगे तो ये टू अपान फोर ही आएगा, इसे वन अपान टू लिख सकते हो। तो देखो ये वन अपान टू है ना, वन अपान टू मतलब इसका नहीं समझ रहे होगे ना। देखो मैं आपको थोड़ा गहराई से बता देता हूँ, <clears throat> इसे एक बार देख लो हल्के में। आ, देखो <clears throat> जैसे मैंने एक गोला खींचा ना, लेकिन ये गोला जैसे गोला बनना चाहिए तो अच्छा लगता है थोड़ा सा। ये लो, मान लो मैंने गोला खींचा, इसमें देखो कोई भाग नहीं है ना, ये सीधा सीधा है, मतलब एक गोला है। लेकिन अगर मैंने ऐसे कर दिया तो अब इसमें दो गोले हैं, मतलब दो पार्ट हो गए ना। और अगर खुदा ना खास्ता मैं एक भाग को कलर कर देता हूँ, मान लो चलो मैंने जो दो खींचा उसमें एक भाग मैंने कलर कर दिया। बहुत ध्यान से देखो, मान लो ये भाग मैंने कलर कर दिया। अब अगर कोई पूछे कि भैया कितना भाग इसका कलर है, तो आप लिखोगे जितना भाग कलर है। देखो पहले एक में कलर है, एक में नहीं है, तो एक लिखोगे जितने में कलर है, और टोटल कितने भाग हैं इसमें, टोटल इसमें कितने भाग हैं। देखो 1 ये है और 1 ये, 2 है ना, तो वन अपान टू, यानी कलर किया गया भाग इस गोले का वन अपान टू है। और अगर पूछा जाए इस गोले का कितना भाग है जो कलर नहीं किया गया है, तो उसका मान भी वन अपान टू ही होगा।
भैया देखो ये कलर नहीं किया गया, नहीं एक खाना कलर नहीं है, एक खाना कलर है, तो जो कलर नहीं उसका नंबर लिख लिया। टोटल कितने खाने हैं नीचे वही लिखते हैं टू वन अपान टू। तो वन अपान टू में जब वन अपान टू ऐड करोगे तो आपका ये आ जाएगा, कौन सा, यही जो लाना चाहते हो, ठीक है। चलो दिखा देता हूँ। वन अपान टू में वन अपान टू ऐड करो, आ, थोड़ा सा रुक जाओ, वन अपान टू में वन अपान टू ऐड करो, टू अपान टू आएगा ना, कट जाएगा, बराबर वन आएगा, मतलब एक गोला आ गया ना पूरा। देखो इसे थोड़ा सा और अच्छे से समझ लो। एक गोला है ये, इसमें मान लो मैंने चार भाग कर दिए। अब चार भाग करने के बाद अगर मैंने इसका एक पार्ट कलर कर दिया, सिर्फ एक पार्ट कलर कर दिया, हाँ अब तुम देखते जाना, बस भागना नहीं, ठीक है। मैंने एक पार्ट क्या किया, इसका कलर कर दिया, ये लो मैंने रंगीन कर दिया एक पार्ट। इस गोले में थे कितने पार्ट, चार पार्ट थे ना इसमें। अगर आपसे पूछे कोई कि इस गोले का कलर किया गया भाग कितना है, तो देखो कलर मैंने सिर्फ एक ही पार्ट किया है, वन पार्ट किया है, तो आप वन लिखोगे। बाकी टोटल कितने पार्ट थे, देखो वन ये था और ये two three four, total four part थे ना। तो कलर किया गया भाग एक बटा चार होगा। बात समझ गए ना, मतलब टोटल भाग चार है, उसका एक भाग कलर है, तो एक बटा चार। अगर इसी में आपको दे दिया जाए कि भैया इसका एक भाग और कलर कर दिया गया, अब देखो क्या होता है, एक भाग और कलर कर दिया गया, अब क्या होगा। अब अगर कोई पूछे कि इसका कलर किया गया भाग कितना है तो क्या बताओगे। अब इसका कलर किया गया भाग दुई, चूँकि दो भाग कलर है, एक ये एक ये, दो भाग कलर है और टोटल चार है ना, तो दो बटा चार, मतलब इसका उत्तर क्या हुआ, टू अपान फोर। यानी अब कलर किया गया भाग कितना है, टू अपान फोर। तो ऐसे इसी तरह से आपको कॉन्सेप्ट को सीखना है, ठीक ना, समझ गए ना। जैसे एक मैं थोड़ा सा और बता देता हूँ, एकदम गहराई से सीख लो जिससे कभी भूलना ना रहे आपको। अगर मान लेते हैं कि आपके पास एक खेत है, भैया गांव देहात में है, शहर में है, ज़मीन हर किसी के पास होता है ज़िंदगी जीने के लिए। तो मान लो ये आपकी ज़मीन है, जो एक प्लाट है, ऐसे लंबा सा मैंने दिखा दिया। अब ये प्लाट है और आप हिस्सेदार कितने हैं, मान लो चार भाई हैं आप, या फिर चार हिस्सेदार हैं, किसी भी तरह के हैं वो। अब अगर ये ज़मीन जो है इतनी बड़ी है जो आप देख रहे हो, जो भी है, सिंपल सी बात है, इसकी मान लो कोई नाप नहीं है। अब आप अकेले हो, उसमें एक हिस्सेदार हो, आपसे कोई पूछे कि आपको कितना हिस्सा मिलेगा उसका, तो क्या बताओगे? यार चार हिस्सेदार है ना, तो कितना भाग मिलेगा आपको? यार चार में से आपको एक है तो मिलेगा ना, ऐसा तो नहीं सब मिल जाएगा। ये मान लो ये आपको मिल गया, तो अब आपसे हम पूछें कि आपका हिस्सा कितना है टोटल ज़मीन का, तो क्या बताओगे? बस यही चीज़ तो आपको सीखना था। क्या बताओगे? भैया एक भाग हमें मिला है, ठीक है, टोटल कितने भाग हुए थे? चार हुए थे, इसका मतलब हमारा भाग कितना है, एक बटा चार। मतलब अगर कोई ज़मीन है जो कि चार भाग में बांटी जाती है तो उसका एक टुकड़ा अगर आपको मिलता है, इसका मतलब आपको एक बटा चार भाग मिला है। समझ गए ना? अगर आप किसी तरह से बेईमानी वेमानी करके भैया उसमें से दो भाग ले लेते हो, तब तब कितना भाग मिलेगा आपको?
तब तो आप दिमाग लगा ही लिए होगे कितना भाग मिलेगा। मतलब टोटल चार भाग था, चार में से आपको दो मिल गया, इसका मतलब कितना मिला? दो, टोटल चार था, दो बटा चार मिला आपको। कितना मिला? दो बटे चार। तो बस यही था इसका कंसेप्ट, आप जो कि सीख चुके हो। आगे हम बढ़ते चलते हैं तो फिर आपको क्वेश्चन भी मिल जाएगा। अभी आपका जो चाहिए वही क्वेश्चन मिल रहा है, बस देखते जाना, भागना नहीं क्लास छोड़ के। अगर भागोगे नहीं तो बहुत कुछ आ जाएगा, भाग जाओगे तो फिर जान ही रहे हो, कुछ नहीं आने वाला है। चलिए क्वेश्चन नंबर पहला, एक्सरसाइज टू पॉइंट टू कहता क्या है, ज़रा ध्यान से देखना, जितने भी फिगर हैं सबको देखना। आ, क्या कह रहा है देखो, ये कह रहा है पहला क्वेश्चन, ए से डी तक के रेखा चित्रों में निम्नलिखित को कौन दर्शाता है? Two into one upon five को कौन दर्शा रहा है इन सभी चित्रों में? भैया two into one upon five का मतलब क्या हुआ जान रहे हो कि नहीं? इसका मतलब हुआ दो बटा पाँच। अब इसमें से देखो दो बटा पाँच कौन सा चित्र दर्शा रहा है। पहले तो आप <clears throat> ये देखो कि इसमें कौन से चित्र में पाँच भाग है। इसमें अगर देखो तो तीन ही पार्ट है, इसमें भी तीन ही पार्ट है, इसमें भी तीन ही पार्ट है, तो इसमें किसी भी तरह से पांच पार्ट है ही नहीं। अगर दूसरे की बात करें तो इसमें भी पांच पार्ट है नहीं, दो दो पार्ट हैं। इसमें अगर देखो तो चार पार्ट है। हाँ, इसमें देखो रेड वाले में इसमें डेंजर एरिया है, एक दो तीन चार पाँच, इसमें पाँच है। इसका मतलब नीचे पाँच आ रहा है तो टोटल पार्ट पाँच होने चाहिए। तो भैया पहला नंबर तो ये तो पक्का गलत है, ये भी गलत है, ये भी गलत है, चूँकि इसमें कहीं भी पांच पार्ट हुए ही नहीं है, एक एक में ना, इसमें हुए हैं। तो <clears throat> अगर हम बात करें, आपको थोड़ा जूम करके दिखाने की कोशिश करें, ध्यान से देखना, थोड़ा ब्लर होगा तो भागना नहीं कि किंचा ब्लर हो गया तो भाग जाओ, ठीक है, तुरंत क्लियर हो जाएगा। देखो इसमें ध्यान से देखो तो पांच पार्ट बनाए गए हैं, पांच भाग इसको किया गया है, ये ऐसे ऐसे पांच भाग में बांटा गया ना। इसमें कलर कितना है, एक भाग है। अगर मैं आपसे पूछूं इसका शेडेड पार्ट, पार्ट कितना है कलर वाला, तो कितना है, वन है, और टोटल कितना था फाइव, तो वन अपान फाइव, यानी इसमें कलर किया गया भाग एक बटा पाँच है। अब आप इसी आधार को समझना, दूसरे वाले फिगर में भी वन अपान पाँच मतलब फाइव है, यानी दो चित्र में मिला करके एक बटा पाँच धन एक बटा पाँच इसका कलर भाग है। समझने की कोशिश करो तो यार एक बटा पाँच एक बटा पाँच कलर भाग है ना, दो चित्र हैं यहाँ पर, तो आपको दोनों का जोड़ करके बताना है। इन दोनों को जोड़ोगे तो एक ऐसा चित्र बनेगा, कैसा बनेगा, एक नया चित्र बनेगा जिसके भाग कितने होंगे मैं आपको बता देता हूँ। इसी के सामने देख लो जस्ट, इसी के सामने देख लो जस्ट, भागना नहीं। ये लो, चलो मैंने बना दिया, एक दो तीन चार पाँच। अब देखो, बस देखते जाना, कहीं नहीं जाना और, ठीक है।
इसका जो नया रूप आएगा वो कुछ ऐसे आएगा। कैसे आएगा? ये ऐसे आएगा, ठीक, समझ गए ना। इसके बीच में मैं लाइन खींच देता हूँ, आपको टेंशन ना हो बिल्कुल किसी प्रकार की। ये लो, ये मैंने लाइन खींच दिया, ये लाइन खींच दिया, यानी कि इसका जो एक पार्ट कलर था, मतलब ये कलर था इसमें, ये देखो ये कलर था, तो ये एक एक ये दो पार्ट इसमें देखो कलर हो गए, समझ गए ना। मतलब ये दो पार्ट इसके कलर हो गए, तो कुल मिला करके पांच पार्ट थे, एक दो तीन चार पाँच पार्ट थे, पांच पार्ट में से दो पार्ट कलर हो गए। तो इसका जो कुल मिला के ये समझो जो मैं घेर रहा हूँ, इसका योगफल ये आ गया, कितना है ये, दो बटा पाँच इसका मान है। क्या है, दो बटा पाँच है, क्योंकि दो भाग कलर है, टोटल पाँच भाग था, तो इसका मान दो बटा पाँच है। यही कॉन्सेप्ट था इसमें, बाकी कुछ नहीं था। और ये जान लो आपका ये जीरो लेवल रीजनिंग है, यहाँ से जीरो लेवल रीजनिंग की शुरुआत यहीं से होती है। बस आप मैथ का कॉन्सेप्ट सीख जाओ बस। आपको बता दें, अगर आप इस क्लास को यूट्यूब पर देख रहे हो तो यार pvrstudy प्रयागराज चैनल को अभी तुरंत सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन करिए, जिससे कि आपको हर एक क्लास मिल सके। अगर आप इसे फेसबुक पर देख रहे हैं तो pvrstudy के फेसबुक पेज को तुरंत लाइक करें देर ना करते हुए, और हमें अनअकैडमी, ट्विटर, इंस्टाग्राम हर जगह फॉलो करें, एक ही नाम हर जगह pvrstudy, pvrstudy, ये तीन नाम मिल के बना हुआ है। आप उसके बारे में ज़्यादा जानकारी के लिए डिस्क्रिप्शन देखिए। क्वेश्चन नंबर दूसरा, इसमें भी कॉन्सेप्ट वही है, कुछ अलग नहीं है। इसमें पूछ रहा है ए से सी तक कुछ चित्र दिए हुए हैं, बताइए कि उनमें से कौन सी निम्नलिखित आकृति को दर्शाती है। मतलब ये जो सवाल दिया गया है एक दो तीन, और चित्र भी देखो दिए गए हैं एक दो तीन, तो इन्हीं चित्र से ये रिलेटेड हैं किसी ना किसी तरह से। अब किससे रिलेटेड हैं ये आपको समझना है। थोड़ा छोटा करके मैं दिखा रहा हूँ दूसरा क्वेश्चन, अगर आप ध्यान दो तो आ, देखो तीनों दिख रहा है। दूसरा क्वेश्चन थोड़ा छोटा हो गया ना, देखो इसका मतलब अब आप थोड़ा सा गहराई से समझ लो तो ज़्यादा बेहतर होगा, ठीक है। कैसे है आ, देखो जैसे अगर बात करें ए से सी तक के कुछ चित्र दिए हुए हैं, बताइए कि उनमें कौन निम्नलिखित को दर्शाता है। Three into one upon five equal three upon five, मतलब तीन बटा पाँच को इसमें कौन दर्शाता है। देखो नीचे सीधा सीधा पाँच आ रहा है, इसका मतलब कोई ऐसी आकृति बनेगी जिसमें हर में पाँच होना चाहिए, ज़रूरी है नीचे पाँच होना चाहिए, यानी टोटल एक आकृति के पाँच पार्ट होने चाहिए। इसमें अगर देखो तो कितना है, एक दो तीन चार, कितना है, चार है ना, मतलब पाँच पार्ट नहीं है। इसमें देखो पाँच पार्ट है क्या, एक दो तीन, तीन ही पार्ट है, यानी ए भी गलत है बी भी गलत है।
इसमें किसी भी तरह से पांच पार्ट हुआ ही नहीं तो होगा कहाँ से, ठीक है। नीचे वाले लेकिन अगर आप चित्र देखो तो इसमें है एक दो तीन चार पाँच, इसमें पांच पार्ट है, इसमें पांच पार्ट है, इसका मतलब तीन बटा पाँच यही दर्शाएगा, तीन बटा पाँच यही दर्शा रहा है। क्यों? देखो यार इसमें टोटल जो खाने बने हैं पाँच बने हैं, तो नीचे आप पाँच लिखोगे। सेड कलर वाले कितने हैं, शेडेड पार्ट मतलब पार्ट्स तीन है ना, तो तीन बटा पाँच है। यानी इस पहले वाले सवाल को इसका तीसरा वाला फिगर डिनोट कर रहा है। इसका अगर सही गलत मिलाना है तो आप इसमें मिला सकते हो। अगर दूसरा की बात करें दो बटा तीन, तो देखो दो तो छोड़ दो, नीचे तीन है ना। अब आप देखो कोई फिगर जिसके तीन पार्ट किए गए हों, एक दो तीन, देखो इसमें तीन पार्ट है, इसमें एक दो तीन चार पार्ट है, तो ये चार पार्ट वाला कतई सही नहीं है। इसमें देखो नीचे तीन है, तीन ही होना चाहिए, तो ये मतलब सही है, लेकिन इसको वेरीफाई कर लो। इसमें दो बटा तीन है, देखो एक इसमें कलरफुल है, इसमें कलरफुल है, इसमें देखो दो कलरफुल है, दो कलरफुल मतलब दो बटे टोटल तीन पार्ट थे, मतलब तीन, दो बटे तीन, यानी दूसरे वाले फिगर का जो मिलान है ए वाले में होगा, समझ गए, दूसरे वाले का ए वाले में। तो उसी तरह से तीसरे वाले का जो मिलान है वो इसमें हो जाएगा दूसरे वाले में, बस बात खत्म। तो इस तरह से आपका ये सारा जो भी कॉन्सेप्ट है इसमें क्लियर हो गया होगा, उम्मीद करते हैं। अगर कोई भी सवाल है तो आप निसंकोच उसे पूछ सकते हैं। तीसरा नंबर क्वेश्चन कह रहा है गुणा करके न्यूनतम रूप में व्यक्त कीजिए और मिश्रित भिन्न में व्यक्त कीजिए। देखो गुणा करके न्यूनतम रूप में व्यक्त कीजिए, इसका मतलब थोड़ा सा समझ लो अच्छे से। गुणा करके न्यूनतम रूप में व्यक्त कीजिए, जैसे सात गुणा तीन बटा पाँच है ना, तो सात गुणा तीन बटा पाँच का मतलब जान रहे हो, अगर इसे गुणा करोगे तो सात त्रिक इक्कीस, इक्कीस बटा पाँच होगा ना, इक्कीस बटा पाँच होगा। इसे आप मिश्रित भिन्न में बदल लो, मिश्रित भिन्न में बदलना जानते हो, मिश्रित भिन्न में आप बदल सकते हो इक्कीस बटा पाँच ना, इक्कीस बटा पाँच का मतलब ये हुआ यार कि इक्कीस में आप पाँच से भाग करो तो पाँच चौका बीस, घटाने पाया एक, यानी चार सही एक बटा पाँच आएगा। कितना आएगा, चार सही एक बटा पाँच। बात समझ गए ना। तो ये हुआ इसका आंसर, मिश्रित भिन्न four into one upon five हो गया, ये पहले का उत्तर हो गया। कह रहा था गुणा करके न्यूनतम रूप में लिखिए और मिश्रित भिन्न में बदलिए। न्यूनतम रूप का मतलब अगर ये कटता पीटता तो इसे काटना पड़ता, इक्कीस बटा पाँच जो है, अगर ये इक्कीस बटा पंद्रह होता तो इसे हम काटते, तीन सते इक्कीस, तीन पच्चे पंद्रह, लेकिन ये कटने वाला है नहीं, तो भैया इसको सीधा सीधा मिश्रित भिन्न में बदल देना, बाकी कुछ नहीं करना है, जिसे इंग्लिश में मिक्स्ड fraction बोलते हैं। तो हाँ, जो ये ट्वेंटी वन अपान फाइव आ रहा है ये इम्प्रॉपर fraction है। एक होता है प्रॉपर fraction, एक होता है इम्प्रॉपर, जिसे उचित और अनुचित भिन्न बोलते हैं, और एक होता है मिक्स्ड fraction. मैं आपको तीनों दिखा देता हूँ एक नज़र में। देखो अगर कहीं मैंने लिखा वन अपान टू और एक भिन्ना मैंने लिखा भैया पाँच बटा तीन और एक मैंने लिखा एक सही सात बटा तीन, देखो अब सब समझ लो एक नज़र में, ये है उचित भिन्न या प्रॉपर भिन्न, प्रॉपर fraction. ये है अनुचित भिन्न या फिर इम्प्रॉपर fraction. ये है मिश्रित भिन्न या फिर मिक्स्ड fraction. समझ गए ना, पूरी कहानी इतना ही थी, इसमें और कुछ अलग से नहीं है। ये मिक्स्ड fraction है, ये प्रॉपर है, ये इम्प्रॉपर है। जिस भिन्न का हर यानी नीचे वाली गिनती अंश से बड़ी होती है वो प्रॉपर भिन्न या प्रॉपर fraction कहलाता है। जिस भिन्न का हर ऊपर वाली गिनती से छोटा होता है यानी हर जो है वो अंश से छोटा होता है, वो इम्प्रॉपर fraction कहलाती है। इसमें भाग करके तो हम मिश्रित भिन्न प्राप्त करते हैं। बात समझ गए ना? तो देखो कंसेप्ट यहाँ पे आपको सिखा रहे हैं, बाकी और कुछ ज़्यादा कहानी नहीं बता रहे हैं, ठीक है। हाँ, जैसे ये देखो पाँच बटा दो गुणे छः, ये पाँच बटा दो एक पूर्ण संख्या नहीं है, ये ये भिन्न है, लेकिन छः एक पूर्ण संख्या है। जब इसका इसमें गुणा करेंगे तो क्या बनेगा आपको पता है भैया? आप जानते हो पाँच छंग तीस बटा दो, जो न्यूनतम रूप में लिखने को कह रहा था, इसका मतलब यही था कि अभी देखो ये कट सकता है, दो एक कम दो और ये पंद्रह आएगा, मतलब कि पंद्रह बटा दो क्या आएगा, पंद्रह बटा दो, ठीक है। तो पंद्रह बटा दो, दो नहीं, सॉरी, देखो दो से तो ये कट ही गया था ना, दो एक कम दो और तीस कट के पंद्रह आया था, मतलब पंद्रह बटा एक आएगा। तो ये न्यूनतम रूप है। क्या है ये? न्यूनतम रूप है। अब इसको मिक्स्ड में नहीं बदलना, चूँकि नीचे हर में कुछ बचा ही नहीं। तो यही था इसका पूरा सब कॉन्सेप्ट। अगर आपके मन में कोई और भी सवाल है अभी भी तो आप उसे निसंकोच कमेंट करके हमसे पूछ सकते हैं। अगर आप इस क्लास को यूट्यूब पे देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकन ऑन करें। अगर आपने क्लास को लाइक नहीं किया है तो कृपया लाइक कर दो जल्दी से बाबू यार प्लीज़, चूँकि हम आप ही के लिए तो सब कुछ करते हैं ना, तो आपका भी थोड़ा सा कर्तव्य बनता है, उसका पालन जरूर करें। पाँचवा क्वेश्चन देख लो, करा चौबीस का एक बटा दो ज्ञात कीजिए। चौबीस का एक बटा दो बोर्ड मास रूल में मैंने बहुत फाए फाए करके चिल्लाया था कि भैया का मतलब होता है गुणा, तो का मतलब गुणा, चौबीस गुणा एक बटा दो, इसको काट पीट लो, आप काटना पीटना जानते हो, दो से काट दो बारह आएगा, यानी सिंपल सी बात है, बारह का एक में गुणा करोगे बारह आएगा, टोटल आंसर बारह आएगा। मतलब पहले सवाल का जवाब है ट्वेल्व, दूसरे का छियालीस का एक बटा दो, तो छियालीस गुणे एक बटा दो, दो से काट दो तेईस आएगा, मतलब इसका फाइनल आंसर ट्वेंटी थ्री आया। कितना आया? ट्वेंटी थ्री। उसके बाद अगर अगला बात करें अठारह का दो बटा तीन, तो अठारह का दो बटा तीन, मतलब आप देख लो तीन से काट दो, तीन छंग अठारह और छः दूना बारह, इसका आंसर कितना आएगा? बारह आएगा। कितना आएगा? बारह। समझ गए ना? तो नोट कर लो फटाफट, इसका आंसर ट्वेल्व आएगा। इसके बाद सत्ताईस का दो बटा तीन, सत्ताईस का दो बटा तीन, तीन से काट दो, तीन नवा सत्ताईस, नौ दूना अठारह, मतलब कितना आ गया इसका आंसर? अठारह आ गया ना। समझ गए ना कितना हो गया? एटीन हो गया। तो बस यही करना है, इसी को हल करना था, बाकी इसमें कुछ नहीं करना था। अगला छठवां कह रहा है गुणा कीजिए और मिश्रित भिन्न में बदलिए।
तो इसको भी कर लोगे, इसमें कोई बड़ी बात नहीं है। ये कह रहा है कि three into five one upon five, ये पहला क्वेश्चन है ना। देखो ये पूर्ण संख्या है, मिश्रित भिन्न है, पाँचम पच्चीस एक छब्बीस, तो ये फाइनल में बनेगा तीन गुणा छब्बीस बटा पाँच, यही बनेगा ना, तीन गुणा छब्बीस बटे पाँच बनेगा। हाँ तो अब देखो गुणा कर लो तीन से छब्बीस में, तीन से छब्बीस में गुणा करोगे तो तीन छंग अठारह का आठ हासिल एक और तीन दूना छः एक सात बटा पाँच, अठहत्तर बटा पाँच आएगा। पाँच से भाग करोगे, आप जानते हो तेरह पच्चीस पैंसठ, तेरह छः अठहत्तर होता है ना, कट जाएगा क्या ये? पाँच से काटोगे नहीं कटेगा, कभी नहीं कटेगा ये। पाँच से काट के देख लो, तेरह पच्चीस पैंसठ, तेरह आएगा, ऊपर थर्टीन जाएगा, यानी थर्टीन सही और कितना, तेरह पच्चीस पैंसठ, पैंसठ में पाँच जोड़ोगे कितना होगा, पैंसठ पाँच सत्तर, हाँ नहीं गलत होगा, तेरह पच्चीस पैंसठ, भाग दे के देख लो फिलहाल, पाँच से भाग करोगे पाँच एकम पाँच, हाँ, कितनी बार जाएगा, दो बचेगा अट्ठाईस हो जाएगा, तो पचम पच्चीस फिर से तीन बचेगा ना, आ, कुछ अजीब से आएगा, चलो दिखा देता हूँ, चूँकि ऐसे थोड़ा सा आपको कम समझ में आएगा, गड़बड़ हो रहा है। पाँच से भाग कर लो, पाँच एक कम पाँच, घटाओगे दो आएगा, उतार लो आठ, पचम पच्चीस, घटाने पर कितना आएगा तीन, यानी कि आपका ये फाइनल में कितना बनेगा पता है आपको, पंद्रह सही तीन बटा पाँच बनेगा। कितना बनेगा, पंद्रह सही तीन बटा पाँच। समझ गए ना? तो फटाफट लिख लो जल्दी से, बिना देर करे हुए लिख लो। पंद्रह सही तीन बटा पाँच बनेगा, गुणा कर लो, पंद्रह पच्चीस पचहत्तर तीन अठहत्तर, अठहत्तर बटा तीन, तो ये पंद्रह सही जो हमने लिखा है तीन बटा पाँच, ये है मिश्रित भिन्न। क्या है? मिश्रित भिन्न है, ये मिक्स्ड fraction है। नोट कर लो फटाफट बिना देर करे हुए, ठीक है। तो ये आपका पहला हो गया। इसमें जो भी और क्वेश्चन है इनको आप होमवर्क करोगे, घर से करोगे तो बहुत अच्छा होगा, नहीं करोगे ना तो फिर और अच्छा होगा, इसलिए और अच्छा नहीं करना, करना ज़रूर। ये आपके लिए होमवर्क है जितने और भी हैं। आगे बढ़ें तो अगला क्वेश्चन देख लो। ये एक्सरसाइज लगभग एंड होने वाली है, इसलिए हर एक क्वेश्चन को बहुत ध्यान से देखो। सता क्वेश्चन कहता है ज्ञात कीजिए, क्या ज्ञात कीजिए, two into three upon four का वन अपान टू ज्ञात कीजिए। बहुत आसान है यार, ये एकदम आसान है, देख लो कैसे होगा, ज़रा नज़र से देखो। Two into three upon four का वन अपान टू, देखो का का मतलब होता है गुणा, और two into three upon four का मतलब हुआ चार दूना आठ तीन ग्यारह, ये भैया हो गया ग्यारह बटा चार, और का मतलब गुणा एक बटा दो, बस यही पूरा कहानी थी। गुणा कर लो, ग्यारह बटा चार दूना ये आठ, ग्यारह बटा आठ इसका उत्तर हो गया। बात समझ में आई ना? लिख लो जल्दी से, क्या हो गया, ग्यारह बटे आठ। ठीक है, चलें आगे, चलिए।
इसमें का बचा हुआ जो पार्ट है उसे खुद से कर लेना, उसको मैं नहीं बताने वाला हूँ। एक वर्ड प्रॉब्लम इसे समझ लो। विद्या और प्रताप पिकनिक पर गए, उनकी माँ ने उन्हें पाँच लीटर बोतल वाली आ, मतलब पाँच लीटर पानी वाली एक बोतल दिया और विद्या ने कुल पानी का दो बटा पाँच भाग प्रयोग किया। तो कह रहा कि प्रताप ने फिर कितना पानी पिया। देखो यार, पाँच लीटर वाली क्या थी, बोतल थी, पाँच लीटर वाली बोतल थी, उसमें से दो बटा पाँच भाग जो है वो किसने पिया, दो बटा पाँच भाग विद्या ने पिया। अब देखो चलो पाँच लीटर वाली बोतल है तो लो मैं पाँच पार्ट इसके बना दे रहा हूँ। चलो एक दो तीन चार और ये होएगा पाँच, एक दो तीन चार पाँच। अब चलो मान लो कि ये पाँच लीटर वाली बोतल थी, ये पाँच लीटर हो गया, दो तीन चार पाँच, ये सभी में एक एक लीटर पानी आ गया ना। समझो मतलब समझो, कह रहा कि विद्या ने उसमें से दो बटा पाँच लीटर पानी प्रयोग किया। दो बटा पाँच का मतलब ये दो पार्ट, मतलब दो लीटर उसने प्रयोग किया। दो बटा पाँच का मतलब कितना है, जितना मैं घेर रहा हूँ ब्लैक वाला, ये दो बटा पाँच है, ठीक है। यानी विद्या ने कितना पिया, दो बटा पाँच। तो पूछ रहा है कि फिर प्रताप ने कितना पानी पिया। भाई सिंपल सी बात है यार, टोटल पाँच खाने हैं ना, तो पाँच लिख दो नीचे, और कितना पानी पिया देखो कितना बच रहा है, एक दो तीन ना, तीन बटा पाँच। यानी प्रताप ने कुल टोटल पानी का तीन बटा पाँच भाग प्रयोग किया और विद्या ने दो बटा पाँच भाग प्रयोग किया। तो ये तीन बटा पाँच और दो बटा पाँच जो है वो कितना हो रहा है मिल करके, कितना हो रहा है, जोड़ लो, पाँच बटा पाँच हो रहा है ना, मतलब एक, समझ रहे हो कि नहीं। लेकिन ऐसे काम नहीं बनने वाला है। दो बटा पाँच भाग जो प्रयोग किया है वो तो जो मैंने आपको एक कॉन्सेप्ट सिखाया एक लीटर के लिए था, ये पाँच लीटर वाली बोतल थी तो पाँच लीटर का दो बटा पाँच भाग प्रयोग किया, तो पाँच का दो बटा पाँच भाग निकालो ऐसे, बात समझ गए ना। ये यानी विद्या ने दो लीटर पानी पिया है, कितना पिया है, दो लीटर पानी पिया है। इसका सही जवाब ये हो गया, विद्या ने कितना पानी पिया, दो लीटर पानी पिया, जबकि प्रताप ने तीन लीटर पानी पिया। पानी की कुल मात्रा का कितना भिन्न प्रताप ने पिया, कितना भिन्न प्रताप ने पिया, अगर भिन्न में निकालेंगे तो कितना आएगा भैया, दो बटा पाँच विद्या ने पिया मतलब दो लीटर पिया, तो तीन बटा पाँच हो जाएगा प्रताप का, वही जो मैंने अभी निकाला था भिन्न वाला पार्ट में वही आएगा, ठीक है। तीन बटा पाँच भाग विद्या ने, वो प्रताप ने पिया, दो बटा पाँच भाग इसका कौन पिया, विद्या ने पिया, यानी तीन लीटर प्रताप ने पिया, दो लीटर विद्या ने पिया, टोटल पाँच लीटर पानी था। इस तरह से पाँचों लीटर पानी सब मिला के पी गए। अगली क्लास में हम देखेंगे भिन्न का भिन्न से गुणन। देखो भिन्न का भिन्न से गुणन वैसे तो मैं करवा चुका हूँ, फिलहाल कई क्लासों में मैंने करवा दिया आपको, लेकिन फिर भी अगर आप चाहते हैं तो हम फिर से आपको एक बार बता देंगे, इसमें कुछ है नहीं ज़्यादा। तो ये क्लास इतना ही। अगर आपके मन में कोई सवाल है तो आप निसंकोच उसे कमेंट करके हमसे पूछ सकते हैं। अगर आप इस क्लास को व्हाट्सएप पे मतलब व्हाट्सएप ग्रुप में पाना चाहते हैं तो आप इस नंबर पर मैसेज करिए। और हाँ, दूसरी बात, व्हाट्सएप ग्रुप में क्लास नहीं मिलेगी, इसके लिए माफ़ी चाहते हैं। इस पर आप व्हाट्सएप पे इंक्वायरी कर सकते हैं। इस व्हाट्सएप पर आपको क्लास तो नहीं मिलेगी, लेकिन आप अगर PVRstudy app download कर लें, PVRstudy स्पेलिंग देख लो, यही लिख करके गूगल प्ले स्टोर पर जा करके सर्च करिए और डाउनलोड कर लीजिए। उसमें आपको इकट्ठा कंप्लीट कोर्स मिल जाएगा एक साथ, और आप घर बैठे सीख पाएंगे, आराम से सीख पाएंगे बिना किसी टेंशन के। ठीक है, अगर आपके मन में कोई सवाल है तो आप हमें इस नंबर पर फ़ोन कॉल भी कर सकते हैं। सुबह दस बजे से शाम चार बजे तक आपको हम सारी क्लासें उपलब्ध कराएंगे और आप घर बैठे आराम से मैथ सीख पाएंगे गारंटी के साथ। तो आज के लिए फिलहाल इतना ही। जय हिंद दोस्तों। चलते चलते निवेदन होगा, अगर आप इस क्लास को डेमो के रूप में यूट्यूब पर देख रहे हैं तो दोस्तों में जरूर शेयर करें और लाइक अवश्य करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन ऑन करें।